यह कोई फार्मूले नहीं है, सब के सब केवल औ केवल इसी से बने हुए है, अन पाथ B, समान पाथ B लिख दिया, समान पाथ की जगा पराबर लगा दिया, B अन पाथ C को B बटे C लिख दिया, हाँ न? अब क्रास बुड़ा कर दिया, उसके बाद सारे के सारे ये टीनो चार फार्मूले आते चले जाएंगे, हलो बच्चो कैसे आप लोग? ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो हम लोग त्यारी कर रहे थे जवाहां न वदे विद्याले प्रिवेस परिच्छा 2020 में, जो उनकी सप्रेल को होने वाली है, तो इसमें एक चैप्टर है, अनुपात और समान पा है, अगर कोई दो अनुपात हो, एक अनुपात अनुपात भी है, और दूसरा जो है बी अनुपात सी है, इन दोनों अनुपातों के बीच में संबंद बताने वाला जो समान पात का है रिसान, जो चार बिंदिया रहेंगी समान पात है, केवल दो रहेंगी तो वो अनुपा तो कि बीच में संबंद बताता है कौन ये समानपात वाला अब देखो ये समानपात दो तरीके खो सकते हैं पहला कतेगरी है जब तीन ही रासिया हो A, B, C और जो B रासि है वो दो बार हो दोनों अनपातों में हो एक अनपात B और फिर B अनपात C और दूसरी कंडिशन है कि च संबंद बनता है देखो इसका यहां पर वाई समानपात लगा है इसमें संबंद ये बनता है कि A बटा B बराबर समझो B बटा C के इसी से ये सारो के सारे बने हुए है जो तीनों के तीनों सवाल है देखो इसमें जो ये बीच वाला होता है ये हिस्सा इसे बोलते हैं मध्य मध्या वर्तिय अनुपात या मध्या अनुपात क्या बोलते हैं मध्या अनुपात है और यह जो A और C वाले हैं A और C बाहर बाहर के इनको बोलते हैं बाह अनुपात कौन सा अनुपात बाह अनुपात बाह अनुपात अग देखो जो मद्धिया अनुपात की बात हो रही यहां पर वो कुछ नहीं यही बीच वाले बी को ग्यात करने की बात हो रही है ठीक है? इसकी बात हो रही है? बी की, जो यह तृतिया अनुपात की बात कर रहा है तृतिया मतलब तीसरे नंबर पर जैसे दोखो यह पहला है, यह दूसरा, तो इसे तीसरा ना समझो, यह दोने एक ही है, यह समझो ऐसे दिया हुआ मिल जाए हमको, इस तरीके से, और एक में अलग अलग है, थीक है, तो तुर्तिया अनुपात में हम किसकी बात कर लेंगे भही तुर्तिया अनुपात में हम C की बात कर लेंगे यहां की ठीक है यह तब है जब रासियां कितनी है तीन रासियां कितनी है A B C अब देखो प्रत्रमा अनुपात की बात प्रत्रमा अनुपात यह पहला वाला होता है बाई जो यह है इसका मतलब क्या होता A बटे B, बराबर B बटे C ही तो होता है अगर इसका गुड़ा करे तो क्या हो जाएगा AC बराबर B कभी से गुड़ा होगा तो हो जाएगा B स्कॉयर, यहीं तो होगा अब यहां से अगर B निकालो आप तो क्या मिलेगा, B बराबर इधर इधर का स्वाय के इधर अंडर रूट बन जाएगा, रूट के अंदर A, C देखो B बराबर route AC दिया है ना B bी च्वाहला है ना इसीजिद्ध निकल कर एक नहीं है आप देखो C वाले को निकालते हैं कैसे निकालते हैं इसी से क्या दिया हुआ है हमारा फार्मूल जो ये बना है कैसे बना है A अनुपाथ B अनुपाथ समान उपात B अनपात C यहीं तो है ना इसको आप क्या लिखते हो A बटे B बराबर B बटे C आपने क्रास बुड़ा किया दोनों का A C बराबर B स्कॉर लिखा था ना अगर यहां से हम C निकालना चाहे क्या निकालना चाहे तो A इधर गुरे में है ना उधर जाएगा तो भाग भी तो B स्कॉर बटे A हो जाएगा ना यह भाग में चला जाएगा ना और यह B स्कॉर बटे A कौन है तुरतियान उपाती है देखो C का मान निकला ना अगर हम A को निकालना चाहेते तो क्या करते C को उधर भी अपनेते A बराबर क्या हो जाता B स्कॉर अपन C देखो यह वाला मिल गया पर्थम वाला अब देखो चोथा कैसे रहेगा चतूर्थान पात चतूर्था इसको बोलते है यह चतूर्था होता है चोथा होता है कौन सो होता है चतूर्थान पात तो क्या बनेगा, A का D से बुड़ा होगा ना, मतलब A B बराबर B C, A D बराबर B C हुआ है ना, हमको D आला चाहिए, तो D के साथ जो बुड़े में हो भात में चला चाहिएगा, मतलब हो गया कि D बराबर B C बटा A, देखो यही तो है, B C बटा A, सारे के सारे फार्मुले इसी से बन जाते हैं उनपास से ही, आप देखो इस पर सवाल कैसे लगते हैं, यहाँ पर देखो, 5 दिया है, यहाँ क्वेश्चन मार्क है, समान पाथ, 3 अन पाथ, 15, 5 अन पाथ, क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क है कुछ भी हो सकता है, X, Y, यह कुछ भी मान सकते हो, कि किसी का मान निकालना है कैसे निकलेगा मैं कहता हूं कोई फारीन लाख वैच वाला मेट रावन है यह मानन लो ए यह है यह बी है यह क्या है सी है और यह यह हमारा क्या बनेगा इसको मान देते हैं कि यह पांच लिन बड़े यहाँ पेром इसे बना देते हैं क्या बनाते हैं एब और अभी इसको समझ हो जहां से यह दो अनपात है यहाँ वाला ही लिया है इसलिए वह नहीं पता रहो बार बार इसको क्या लिखते हो A बता B बराबर C बता B यही तो लिखते हो है ना तो वही चीज तो हम भी कर रहे हैं यहाँ पर क्या कर रहे है पाई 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 यहाँ पे कुछ नहीं है मालो एक्स है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा पाउच बटे question mark ही लगा रहे हम दो ठीक है बराबर 3 बटे 15 यह बनेगा यह भी बनेगा ना अब गुड़ा का दो इधर cross cross गुड़ा यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा पंद्रा पचे 75 इधर क्या हो जाएगा तीन गुड़े question mark अब question mark बराबर क्या हो जाएगा तीन के साथ गुड़े में इधर आएगा तो भाग में ना भाई question mark के साथ यह तीन गुड़े में है ना वो है क्या है question mark की जगे पे 25 है कौन है 25 इनको यहीं ने समझ में आ रहा क्या है देख कहीं ओर रही है यह क्या हो गया भई 25 कैसे निकल के पता लगा न सिर्फ एक formula यहीं लगाना है कोई formula ना याद करो तब भी हो जाएगा कोई भी formula ना याद करो अब देखो इसको भी लगाएंगे इसी तरीके से एक को formula नहीं लगाएंगे सिर्फ क्या करो यह समझो क्या है A अनपात B समानपात C अनपात D क्या करो यह A बटे B समझो बराबर C बटे D समझो बात क्लियर अब इसके बाद देखो इस तरीके से क्या बनेगा हम इसे भी कर देंगे इसी तरीके से क्या हो जाएगा 10 बटे 13 बराबर X बटे 26 यह बने क्या बनेगा अब देखो इधर यह भाद में इधर बेस दो गुड़े में बस इतना काम कर लो तो क्या हो जाएगा 10 के साथ गुड़े में आ गया 26, बटे कितना है, 13, इधर बचा X, 13 दूना 26, तो X बराबर क्या हो जाएगा, 10 दूना 20, हो गया, इसको भी कर सकते हो, मान ले यहाँ पर X है, क्या है, क्या हो जाएगा, 2 बटे 5 बराबर 8 बटे X, इसका इसका गोड़ा कर दो भाई, तो यह हो जाएगा कितना है, यह हो जाएगा, 2 X बराबर 8 पर चालिस, X बराबर 40 बटे 2, दो दूना चाह, दो सुनन सुन, 20 आ गया, इनके बीच का मध्यान उपाती कह रहा है, मध्यान उपाती कहने का मतलब देखो, तमारे पास क्या होना चाहिए, A और C होना चाहिए, अब B होता है बीच व 15 आरा उपात, यह A है, B समान उपात, B अनुपात, C, C मतलब 72, यह इस तरीके वाला है, मध्यान उपात हमारा कौन साह, B है, मध्यान उपात को फर्मुला क्या होता है, B पराबर अंदर रूट के अंदर, A, C, तो मध्यान उपात इनका क्या हो जाएगा, हो जाएगा, B ब देखो यह C हो गया और यह क्या है? यह A है तो दोनों का मान रख दो B बराबर क्या हो जाएगा? A की जगे पे 18 और C की जगे पे 72 गुड़ा कर दो फटाक से क्या जाएगा गुड़ा? 18 गुना 36 के 6 हां से